अब हमारा जो हिशल रहा था हमारा हैसफ का हमारा से फिटी प्रोग्रांब है हमारा अब इसके अंतरगत हम लोग कई सारे मैं आप लोगों यहां पे slides दिखाने वाला हूं एक एक करके ठीक है जो कि हम लोग क्या करेंगे जो कि हम लोग अपने अपने जो भी हमारे किचन से हमारे जो भी पांस सर्विस अपाटमेंट के किचन से वहाँ पर जाके हम लोग इन लोगों को पोस्ट करेंगे यह सारे आप लोग लैमिनेट इनको करवा लेना है और डबल साइड़ टेप जो होती है वहाँ पर हम लोगों को इसको पेस्ट कर देना है अब सबसे पहले यहां पर जो है मेरा है वो है मेरा परसनल हाइजीन पर्शनल हाइजिन मेरे पास यहाँ पर है अब पर्शनल हाइजविन का मतलब का बए तो वह हमारे भरोसे भी खार है कि हम लोगों ने बिल्कुल सुद्ध, साफ, स्वच्छ खाना बना रहा है अब हमारी भी जिम्मेवारी बनती है as a chef, as a cook, as a helper जो भी आपने आपको समझते हैं कि हमारी जिमेंभारी बनते है कि हम उसको अच्छी क्वालीटी का ठीक है खाना दे जो कि किसी भी प्रकार से उसके अंदरâte she was gedaan रहा था ना उसके अंदर किसी प्रकार का chemical hazard हो ना physical hazard हो ना biological hazard हो अब उसके लिए हम लोग को क्या करना है हमको यह वाले जो practices है वो हमको follow करनी है सबसे पहले personal है परसनल हाईजिन का मतलब क्या है परसनल हाईजिन का मतलब क्या है यह लगाई आप इस पर जाने करना है घर से सुरुवाद करता हूँ धर में सबसे पहले उठते आपको क्या दरना है सबसे पहले हम फ्रेस होंगे नाएंगे दोएंगे जो भी आप जो जिसका जो यह वो डेली करेगा तो शुवा मुझे उठते हैं तो हमारे परतों बेसे वह दुला भी होगा तो उसको फिर वास करें अभी यहां पर देखो परसनल हाईजीन का मेरा मतलब क्या है जैसे हम फूड हैंडल कर रहे हैं या चाहे आप किचल से सर्विस से कोई फरक नी पड़ता है डेली शावर हमारा हो जाता है रोज हमको क्या करना है नहाना है बेसिक वह एक रिक्वार्मेंट होती हमारी हमको र प्रॉथ था इसके बाद हम जब भी अपने किचन के अंदर एंटर कर रहे हैं तो हमारे पास हमारी खुद की साफ यूनिफर्म होनी चाहिए जो कि हमको डेली बेसिस पर हमको वह भी हमको चेंज करनी है ठीक है तो यह हमारे बेसिक रूल हो जो कि हमको अपने परसनल हाईज पैसे आपके काम पर इफेक्ट नहीं करने चाहिए अभी जैसे पहले क्या होता था लोग किचन के अंदर आपके यह नहीं होनी चाहिए इसके अलावा हमारा हैंड वाशिंग होता है ठीक है वह हम लोग अलग से ट्रेनिंग करेंगे बट परसनल हाईजिन के अंदर हमारी य एक चीज़ आती है हमारी इसमें एक चीज और है जिसे उमक बोला यूसंके अलावा हमारे जो दातों की साफ करना हो गाला हो इंपॉर्इंट हो जता है हादों के पैल रों की नकुन काटने है और इसके अलावा हमारे को सॉख भी ज़रूर अं ठीक है जैसे अ इंक्ली नही कीप युश्यफ क्लीन एंड वाटर क्लीन प्रॉट्टेक्टिव क्लोफिंग वन वर्किंग विथ फूट ठीक है अब आप अगर किचन के अंदर काम करें तो आपके पस आपकी युनिफर्म होनी चाहिए या प्रॉटेक्टिव क्लोफिंग का मतलब के आपके अपरेंस बगर किते हैं तो वह पर हमारी उपर लगने गिलती है था हुआ और युनिफॉर्म हमारे पस होने चाहिए इसके अलावा प्रोटक्टिव क्लोफ्टिंग इंदर हमारे गलफ्ट भी हमारे आ जाते हैं आपको हर जे के गलफ्ट पहनना है रेडी टु इटव तो प scout हो गलाप पैनना है पैनाँ आई अगर उपकाते वागत रहा हूं झाया थीम ध्जय करण के लिए और पैनना है। तो यहां पर एक चीज होते है जिसको हम लोग बनके तैयार है ऐसे खाने को हम लोग अपने जो ऐसे नंगे हाथों से नहीं टच कर सकते हैं जैसे आप ब्यूंत क्रें खाना हूँ आप अगर मडarme साउन थी निघी झाल झाल खर Nein अगर बना रहे हो ऑगर ला तो पनाठा बना रहे हु छोंकि आप पनाठे गलब नहीं कर लोगे अगर आप पराठे को काट रहे हो और आपका हाथ टच हो रहा है तो आपको गलव्स पहने क्योंकि वह क्या होगे ready to eat मेरा फूड वहां पर हो जाता है ठीक है सर तो यहां पर यह पंड होगे अब second है यहां पर wash your hand thoroughly before handling food अब कोई गया ओजिवी अगर आप काम कर रहे हो जैसे कि आपके खाने को ठच करने करने के लिए है इसके अलावा भी हमको हात होना है जैसे में मुल तोग मैंने kitchen अंदर amara तो सब से पहले मेरा काम यहीं होना चाइए मेरे को हाथ दोना है और करो का थो किया हुत है Right फ्रैक्टिकल्य हम भो जाएंगे किया हाथ धोने का भी प्रॉपर तरीका है हमारा तो वह हमको वहां पर फॉरलो करना हैर आणव कrans आपको हाथ होना इसके लाबा कब कब हमको और हाथ धोने होते तब आपको हाथ धोने हैं मैं इस रूम से एंटर करके दूसरे रूम में चला गया मैं वापिस आया तब मिरेको हाथ धोने हैं आप बोसकते कोई भी change of activities कोई भी change of activities अगर मैं कर रहा हूं तो मिरेको अपने हाथ धोने ही धोने हैं कुछ examples कोई example कब हाथ धोने हैं अब हाथ धोने मैंकेज़ ऋख स्लेध्यभ दोने ये विआ कग्यों हाथ किछद की इंटर कर आप इसका इलावा कब दूने हाथ कुछ कोई थे तो अब हाथ कब नहीं धोने ये बताई है यहां पर यहां पर यहां पर यह भी रूल होता है जिसे कि मालीचे कोई ना किस्ति बूर्ड को भी सिर्फ आप सिर्फ चारगंटे तक कर सकते हो चार गंटे के बाद आपको चोपिंग बूड को भी होना है वह भी बात नो चौपिंग बॉड का भी सींब रहता थे थीखे तो यह वह अगये दूसरा तीसरा हमारे यहां पर वह है हमारे नियल्ज तो उससे क्या हो रहा है जो गंदगी यहां फसरी है अभी कोंगी जो और मेरी के अंदर भी आक़ी और भी पर यह बिमार पढू सकते हैं जा को थैसे दो खाने के अंदर जा रहें फिर भी मिलबा पड़ा है अपने दांटों से नकुन निकाटे हैं यहां पर लेडिस वगएर काम करती हैं हमारे नहें तो चलता है पर किचन के अंदर कोई काम कर रहा है तो नेल्स हमारे ठ्रे मंगमारे होने चाहिए इसके बाद हमारे हमारे जो हेरनेट का है जो हम लोग टोपियां लगा के अपने सर पे रखते हैं कीप यूर हेर क्लीन टाइडी कवर विदा हेरनेट और हैट वाइल वरकिंग विद फूट डोंट स्क्रैच और हैड अब यह वाली टोपी आप यह पहने लिजे चाहिए शेफ वाली पहने यह कोई पहने लिजे उससे कोई फरक नहीं पढ़ रहा है ठीक है ना ध्यान यह रखना है कि आपके कानवान पूरे कवर होने चाहिए दो चीजों से मतलब बेसिकली टोपी का इसमाल दो चीजों के लिए पहला किया जाता है ताकि जो हमारे जो पसीना है वह यही तक अंद पहली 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 जीए आज चल तो ऐसे बांधने वाली आती है वह पहली तो इन चीजों का हम लोगों को ध्यान रखना है इसके बाद यहां पर है डू नोट स्नीज कफ और टच यूर माउथ टीक है वाइल वर्किंग निद फूल अगर आपको खांसी है सर्दी है तो और वो इतना ज्यादा है कि आप एक तरीके से बीमारी हो तो आपको डूटी पर नहीं आना है सिंपल होता है न अगर आपको शरदी खांसी है यह और आपको शीख वगैर आ रही है तो आपको खाने के उपर उसको नहीं करना है त्टीक है जैसे चीख आ रही तो साइड एंश उसको आपको फिर खाने के ओपर आपको ने छीख न हो गया खासना हो गया इसका कफ खोंग को है वह तिए वह सारी चीजॐं को फिर खाने के ओपर नहीं हमको करनी है इससे हो ech खाने के अंदर जाएंगे फिर गैस्ट काईगा यह सारी चीजे जो मैंने आपको पताई इसके बाद है डू नट स्मोक वाइल वर्किंग विट फूड अगर हम लोग खाना हम लोग बना रहे हैं ठीक है तो हम लोगों को कभी भी स्मोकिंग हम को किचें के अंदर नहीं करने किचें के अंदर एक तरीके सा अलाउड भी आई थिंग आप तो कोई करता भी नहीं होगा आप तो पहले होते हैं तो इसका कुतना होई महतों नहीं है इसके बाद है डू नॉट इट टीक है डू नॉट इट वाइल वर्किंग फूड फूड अब जैसे हम लोग किचें में हम लोग शेफ है ठीक है तो वी आलाउड तो टेस्ट फूड हम लोगों को एलाउड है कि हम लोग अपने खाने को टेस्ट करें बट खाने को टेस्ट करना और खाने को खाना दो चीज होती है खाने को खाने का मतलब होता है कि मैं पेट भरके अपना मैं खाना खा रहा हूं और खाने को टेश्ट करने का मतलब है कि यह मैंने प्रॉपर्ली श्पून लिआ है और वो ख्रों खाना भाना है और आसको टेस्ट एट अब खाने को टेस्ट करने का मतलब अलग होता है और खाने को खाने का मतलब अलग होता है हम लोग जैसे मैंने बोला मैं शेफ हूँ तो यह हमारी एक तरीक से responsibility है कि खाना टेस्टी जाए सबस्वे प्राइम तो यह होता है तो दूसरा प्रॉपरली हाईजनिक तरीके से वो भी है बट अगर मैं इस पॉइंट को दुबार से अगर मैं पख़ड रहा हूँ ठीक है डूनट इट वाइल वर्किंग इट फूड अब आप खाना टेस्ट कर रहे हो तो आपको खाना तो पढ़ेगा को बार-बार आपको खाने के इंदर नहीं डाला है मैंनल भी तेस्ट कर दिया और दूसरे वाला है उससरे यह कर दिया तई नाट बूर आप यह कर सकते हो कि आप दो चम्मज ले रहा हो एक से आपने खाना पकड़ा दूसरे चमच पर डाला और आपने उस spoon से खा लिया पिर जो दूसरा spoon है दुबारा डालो वाला कि जो आपके मुझे को touch हो रहा हुआ है और जो खाने को touch हो रहा हुआ है और खाना नहीं खाने आप लोगो अपनी एक अलग timing fix कर सकते हो या कोई एक separate ऐसा कोना पकड़ सकते हो या एक जगे पकड़ सकते हो यहां तो अच्छी facilities है आप वहां proper बैटके खा रहे हो एक तरीके से खाने जब हम खुद खाना खाने को भी respect दे रहे ना तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है तो इसके बाद है हमारे do not wear earrings, wrist, watches, hairpins, bracelet अब जैसे आप किछन मेंडी सब mens काम कर रहे होंगी अब हम लोग घडी पहनते हैं हम लोग क्या पहनते को एरिंग भी किसने bracelet पहना ओगा या घडी पहनी होगी अब आप पहन सकते हो यह कोई दिक्ट नहीं बट जब आप के अंदर enter करें तो आप लोग अपनी घडियां निकाल दीजिए ठीक है रीजन क्या होता है ठीक है घडी के अंदर में वह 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 साइड के parts होते हैं ठीक है एक तो उसके अंदर आपका जो गंदगी जमा होती है एक तो वह होता है फिर वह आपके skin पे touch होती है दूसरा जो part होते हो तूट-टूटके गिर सकते हैं same rings के साथ वह होता है ठीक है तो कोशिश करने हैं कि हम लोग यह चीज़े नहीं कर रहें ठीक है अगर देखेंगे basically अगर मैं बोल रहा हूं तो किसी भी प्रकार की earrings हो गया ठीक है या मैं watches बोल रहा हूं या ब्रस्ट बोल रहा हूं वह हम लोगों को नहीं पहनने चाहिए रीजन फिर से वह हो जाता है हमारे हैसब का सीन आ जाता है ठीक है ना हमारे जो physical contamination हम लोग बोल रहे हैं या chemical हम लोग बोल रहे हैं उन चीजों से फिर वह चीज़े हमारी विकार होने दे जाती है इसके बाद next point आता है वह आता हमारे cover cuts with a waterproof dressing किचन के अंदर काम कर रहे है हाथ कटेंगे कटेंगे वह कंपल सरी है ठीक है हाथ कटेंगे उंगलियां कटेंगे बट उसको भी एक तरीके से manage करने का एक तरीका है अब ही अगर मैं अगर मैं बोलता हो कि मैं bandage नहीं लगा रहा है अब यह फिर से वह contamination आगे है जो हम लोग है सब की हम लोग जो बात कर रहे थे हमारा फिर से भी हो गया अब जो blood cut के कहां गया हमारा खाने के अंदर गया उसके अंदर bacteria है blood cancer खाने से किस पर गया हो सकता है आप खाओगे या हो सकता है क्या आपका guest खाएगा दोनों में ख करना है क्योंकि आपका नीला ऐसा रंग है जो कि खाने का अधिकतर नीला रंग नहीं होता है आपका हरा मिल जाएगा लाल मिल जाएगा सफेद मिल जाएगा ठीक है ना नीला या काला अधिकतर खाना का रंग नहीं होता है तो ऐसे रंग की bandage लगा नहीं है अगर हो सकता है फिर से situation depend करती है कि बहिए किस stage पर हमने पकड़ी है ठीक है ना तच्छे चाओं में पकड़ी है फिर हमने पके वाले चाओं में पकड़ी है यह वाला हमारी हो गया इसके बाद है do not wear aftersave strong aftersave of perfume आप लोगों ने देखा होगा फ्रीज है हमारा फ्रीज के अंदर आप लोगों पावर करती है बाद की चीज़ों को तो जो भी soft चीज़े होती है उनके अंदर वो smell आने लग जाती है कभी अगर आप लोगों ऐसा देखो ना फ्रीज के अंदर आप देखोगो ना मच्छी की मच्छी की पूरी smell हो जाती है reason क्या होता है उसकी जो smell है बहुत ज्यादा strong है same उसी प्रकार से अगर हम लोग किसी भी प्रकार का एक aftershave मैं बोलू पर्फूम मैं बोलू कुछ भी बोलू कुछ भी खुछ भी वाली चीज़े लगा रही हो तो इतनी strong नहीं होने चीज़े कि वो आपके खाने के अंदर आने लग जाए एवन जो आप लोग खाना बना र लाएगी ठीक है तो वह ओवर पावर नहीं करनी है तो अगर आप कोई भी डियोड्रेंट पर्फूम किसी भी प्रकार की चीज़े लगा रहे हो तो वह सॉफ्ट रहनी चाहिए हमेशा ठीक है Hello everyone मैं हूँ शेफ धीरज मैं गुरगाओं में हूँ और हम लोग ट्रेनिंग कंड़क कर रहे हैं पर सर्विस अपार्टिक साथ कॉलाइप्स करके यहाँ पे हमारे चार दिन का जो ट्रेनिंग शेसंस होने वाले हैं जिसमें हम उनके स्टाफ को ट्रेनिंग करने वाले हो एक कि आप इन वीडियो के सहारी से भी अपने जो इंप्रोईज को और ज्यादा ट्रेनिग कर सकते हैं